आप जब चुनाव लड़ी थी, आपको परिवार का फायदा ज्यादा मिला, आपके अपने चेहरे का फायदा ज्यादा मिला या पार्टी का फायदा ज्यादा मिला?
मुझे लगता है तीनों चीज़ें ही हैं, तीनों चीज़ों का फ़ायदा मिलता है। मैं तो यही सोचती हूँ। मेरी आइडियोलॉजी बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी से मिलती है, मैं उनको बिलीव करती हूँ।
ये सबसे बड़ी बात है, आप महल में हैं और महल के अंदर आप एक राजकुमारी के साथ आप चाय पी रहे हैं, तो आप चाय का हिस्सा बन सकती हैं, चाय पे चर्चा हम कर सकते हैं साथ में।
जी जी जी
बंदूकें भी देखी होंगी, लेकिन बंदूकों में ये तीर लगा हुई कितने साल पुराने हैं हथियार?
ये तो बहुत पुराने हैं और ये मैं जब से पैदा हुई हूँ, मतलब जब से बचपन से ही मैंने इसी तरह से ये देखा हुआ है। और बिल्कुल ये एक देखा जाए तो सूर्य के शेप में है और हम लोग सूर्यवंशी हैं। तो
संगीत के अलावा और क्या क्या?
संगीत है, पेंटिंग है। पहले मैं रीडिंग भी काफ़ी करती थी, लेकिन अब ये सब चीज़ों के लिए टाइम ही नहीं मिलता। ट्रैवलिंग भी मेरा मुझे बहुत अच्छा लगता है। और वो ये नहीं देखते कि ये राजघराने से है या ऑर्डिनरी फैमिली से है, ये मेरा जनप्रतिनिधि है और उनको अपने आप लगता है कि ये मेरा मेरे लिए कर सकता है काम या नहीं कर सकता।
संगीत आपको बहुत पसंद है तो क्यों ना दर्शकों के लिए दो लाइन आज गुनगुनाइए।
जी। नहीं, वो मैं नहीं करूंगी, आज तो नहीं करूंगी।
Rajasthan के राजनीतिक रण में रजवाड़ों का बड़ा योगदान रहा, चाहे दिल्ली की राजनीति हो या सूबे की राजनीति। यहाँ की जो रियासतें थीं वो हमेशा से राजनीति का हिस्सा थीं और ऐसी ही एक रियासत की राजकुमारी, राजकुमारी दिया आज हमारे साथ इस विशेष शो का हिस्सा बनेंगी। राजकुमारी दिया, बहुत बहुत स्वागत है आपका और शुक्रिया आपका, आपने हमसे बात करने का समय दिया। और हमने जैसा कि जिक्र किया कि Rajasthan की जो राजनीति रही उसमें रजवाड़ों का बड़ा योगदान रहा। आपके पिता भी चुनाव लड़े, आप भी चुनाव लड़ी, राजकुमारी हैं, नेता भी आप रही हैं। आ, इसलिए हमेशा Rajasthan पर नज़र रहती है कि यहाँ के रजवाड़ों का एक अपना प्रभाव होता है। क्या उस प्रभाव का फायदा राजनीतिक दलों को मिलता है कि जब वो रजवाड़ों के चेहरों को अपनी पार्टी का चेहरा बनाते हैं?
आ, मुझे लगता है बिल्कुल प्रभाव तो है, क्योंकि जो पूर्व राज परिवार हैं उन्होंने बहुत काम किया है जनता के लिए। जितनी इतनी सारी चीज़ें बसाई हैं, पूरा शहर ही बसाया था।
जी।
जैसे jaipur की बात करें तो यहाँ से एयरपोर्ट से लेके हमारे हॉस्पिटल से जितने भी कॉलेजेस हैं, स्कूल्स हैं, संस्थाएं चल रही हैं, ड्रेनेज सिस्टम है, रोड्स हैं, हमारे जो वॉल्ड सिटी है यहाँ पर तो सभी कुछ, इतने सारे मंदिर हैं, धार्मिक स्थल हैं, सभी चीज़ें परिवार ने ही बसाई थी। तो वो जुड़ाव पब्लिक से ऑटोमेटिकली तो है ही।
तो उस परिवार की विरासत और आगे की जो धरोहर है उस पर चर्चा करेंगे। आप विराजें और एक बार और आपका शुक्रिया कि आपने हमें बात करने के लिए समय दिया।
आप एक बार चुनाव लड़ चुकी हैं। जब हम ये समझते हैं कि आपने कहा कि जो धरोहर होती है एक राजनीतिक परिवार की, तो उसका एक फ़ायदा राजनीतिक दलों को भी मिलता है। आप जब चुनाव लड़ी थी, आपको परिवार का फ़ायदा ज़्यादा मिला, आपके अपने चेहरे का फ़ायदा ज़्यादा मिला या पार्टी का फ़ायदा ज़्यादा मिला?
मुझे लगता है तीनों चीज़ें ही हैं, तीनों चीज़ों का फ़ायदा मिलता है, क्योंकि पार्टी सबसे ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि पार्टी अगर आपको लगता है कि आपकी आइडियोलॉजी पार्टी से मिलती है तो उसी पार्टी में आपको रहना चाहिए। मैं तो यही सोचती हूँ। मेरी आइडियोलॉजी बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी से मिलती है, मैं उनको बिलीव करती हूँ, लीडर्स को रिस्पेक्ट करती हूँ। तो पार्टी का बहुत है, सब सबसे ज़्यादा प्रभाव तो कर, पड़ता है कि किस पार्टी से आप हो, कैंडिडेट हो। उसके बाद आपका पर्सनल भी बहुत ज़रूरी है कि आपने आ, मतलब आपका बैकग्राउंड क्या है, आ, आपने क्या काम किया है, लोगों को विश्वास होना चाहिए कैंडिडेट पे भी ना, वो भी बहुत ज़रूरी है। और फिर बिल्कुल परिवार का भी डेफिनेटली असर तो होता ही है।
आ, एक बहुत आम सी बात देखी जाती है कि जो आदमी गांव में रहता है, दूर दराज रहता है, वो ये सोचता है कि देखिए ये तो रजवाड़े के लोग हैं, राजा महाराजा लोग हैं, ये भला कैसे समझेंगे कि आम जनता क्या सोचती है, उनकी तकलीफ़ें क्या हैं, उनका दर्द क्या है, उनके मसले क्या हैं।
जी नहीं, मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई भी बात है, क्योंकि इतने सारे लोग जनप्रतिनिधि बने हैं और चाहे एमएलए चुनाव हो चाहे एमपी चुनाव हो, रज, राजघरानों से तो बहुत सारे लोग, मुझे लगता है ऑलमोस्ट हर राजघराने का कोई ना कोई व्यक्ति पॉलिटिक्स में है।
दरअसल राजकुमारी दिया अब एक बहुत सुलझी हुई नेता भी हैं, तो आज हम इस गंभीर इंटरव्यू में आपका वो परिप्रेक्ष्य भी दिखाना चाहेंगे जो जनता को वो भी अच्छा लगे कि राजकुमारी देखिए ऐसी भी होती है। तो ये माइक अब आपका है और अब आप ये बताएं कि एक राजकुमारी नेता होने के बावजूद भी आपके शौक क्या क्या हैं, क्या क्या चीज़ें आपको पसंद हैं अपनी निजी जिंदगी में, जो चीज़ें आप लोगों के साथ साझा भी कर सकें, जो जो बातें आप हमें बता भी सकें।
जी नहीं, मुझे लगता है कि सबसे बड़ी बात तो मैं ये सोचती हूँ कि पॉलिटिक्स हमारा प्रोफेशन नहीं होना चाहिए, पॉलिटिक्स होना चाहिए हम कि हमको जनता की सेवा करनी है। सबसे तो मैं सोचती हूँ कि इस भावना से हमें राजनीति में आना चाहिए, इस भावना से नहीं आना चाहिए कि भाई पॉलिटिक्स ही सब कुछ है, अगर मैं कल को मुझे टिकट नहीं मिली तो मैं क्या करूंगी। ये एटीट्यूड मुझे, मैं सोचती हूँ कि सही नहीं है। टिकट मिले या टिकट नहीं मिले, पार्टी के लिए आपको काम करना है, जनता के लिए काम करना है और पूरी तरह से डेडिकेटेडली काम करना है। तो मैं ये सोचती हूँ, इसीलिए मैं पॉलिटिक्स में आई। इसके अलावा मेरे इंटरेस्ट हैं, बहुत सारी हॉबीज हैं, म्यूजिक मुझे अच्छा लगता है।
हाँ, ये मैं मुझे पूछना था कि संगीत आपको बहुत पसंद है, तो क्यों ना दर्शकों के लिए दो लाइन आज गुनगुनाए ये।
जी जी, नहीं, वो मैं नहीं करूंगी आज तो नहीं करूंगी, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि बहुत टाइम से क्या होता है कि हम लोग इतने बिजी हो जाते हैं चीज़ों में कि उस उन चीज़ों को समय नहीं दे पाते। तो मेरा बिल्कुल
और रजवाड़ों में ये बड़ा रिवाज देखा गया कि हर चीज़ को बहुत गंभीरता से ली जाती है, कला को पूरी प्रैक्टिस।
जी जी पूरी तरह से।
और
तो मैं पहले पेंटिंग भी करती थी और म्यूज़िक का भी मुझे शौक है और ट्रैवलिंग का मुझे बहुत शौक है। पता ये नहीं पता।
चाय भी आ गई। ये सबसे बड़ी बात है, आप महल में हैं और महल के अंदर आप एक राजकुमारी के साथ आप चाय पी रहे हैं, तो आप चाय का हिस्सा बन सकती हैं, चाय पे चर्चा हम कर सकते हैं साथ में।
जी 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 जी।
एक राजकुमारी और एक सक्रिय नेता दरअसल महल में है, तो राजकुमारी दिया से मैं ये कहूँगा आप हमें अपना पैलेस दिखाएं और अब आपकी जिम्मेदारियों के अलावा आपकी राजनीतिक जिम्मेदारी, आगे का भविष्य, उन पर भी चर्चा करते हैं। तो आगे चलते हैं। मैं चाहूँगा आप अपना अपना पैलेस हमें दिखाएं।
जी बिल्कुल, आइए।
तो राजकुमारी दिया के साथ उनके इस भव्य महल के अब जिस हिस्से में हैं, राजकुमारी इस हिस्से को क्या कहते हैं?
जी, इस हिस्से को चंद्रमहल कहते हैं और ये पूरा सात मंजिल इमारत है और जितनी ऊपर है उतना कहते हैं नीचे भी है।
अच्छा,
जी, सात मंजिल नीचे और सात मंजिल ऊपर। हमने अभी तक वो नीचे की सात मंजिल देखी नहीं है।
अब तक नहीं देखी आपने, ये भी बड़ी ताज्जुब।
नहीं देखी क्योंकि बिल्कुल ही अब तो बहुत टाइम हो गया, लेकिन बेसमेंट तो जरूर है, लेकिन उससे नीचे क्या है वो अभी तक उसका वो नहीं थी।
यहाँ बहुत सारे हम हथियारों के कलेक्शन हम देख रहे हैं कि अमूमन जैसे पुराने हथियार हमने देखे हैं, तोप होती हैं, बंदूकें भी देखी होंगी, लेकिन बंदूकों में ये तीर लगा हुई कितने साल पुराने हैं हथियार?
ये तो बहुत पुराने हैं और ये मैं जब से पैदा हुई हूँ, मतलब जब से बचपन से ही मैंने इसी तरह से ये देखा हुआ है। और बिल्कुल ये एक देखा जाए तो सूर्य के शेप में है और हम लोग सूर्यवंशी हैं तो
अच्छा, ये सूर्य वंश का दरअसल प्रतीक है, इस वजह से बनाया।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
आपको भी शौक है इस तरह निशानेबाजी का?
नहीं, वो मैं मुझे नहीं, बिल्कुल, लेकिन मुझे तो नहीं है, मुझे तो इस तरह के शौक नहीं है।
जैसे राजकुमारों को हमेशा ट्रेनिंग दी जाती थी महलों में। आपके शौक में संगीत के अलावा और क्या क्या?
संगीत है, पेंटिंग है। पहले मैं रीडिंग भी काफ़ी करती थी, लेकिन अब ये सब चीज़ों के लिए टाइम ही नहीं मिलता। ट्रैवलिंग भी मेरा मुझे बहुत अच्छा लगता है।
रजवाड़ों को घुड़सवारी और शूटिंग और इन ये सब के शौक मैंने हमेशा इनके बारे में पढ़ते हैं, सुनते हैं।
नहीं, मुझे ना तो घुड़सवारी का शौक है। मेरे फादर पोलो प्लेयर बहुत अच्छे थे, मेरा सन भी पोलो खेलता है, इंडिया के लिए भी खेला है उसने। अम, अ, मेरे ग्रैंडफादर तो वर्ल्ड कप भी जीत के आए हैं हमारे देश के लिए। लेकिन अ, मुझे अ, इसका नहीं है शौक इतना। देखना अच्छा लगता है लेकिन खुद नहीं मैं अ, ये चीज़ करती। लेकिन स्विमिंग मैं डेफिनेटली करती थी, बैडमिंटन खेलती थी, बास्केटबॉल खेलती थी, लेकिन अ,
आपके पिता जब सक्रिय राजनीति में रहे तो खेल को उन्होंने ज्यादा तरजीह दी, आपको लगता है कि उसको उस शौक को कम नहीं होने दिया?
बिल्कुल हाँ, उन्होंने बिल्कुल पोलो को बहुत इंपॉर्टेंस दी और वो एक पोलो के एम्बेसडर थे। पोलो को जगह जगह पूरे देश विदेश विदेश में जाके वो पोलो को प्रमोट करते थे और बहुत ही मैं सोचती हूँ मेरा सन भी अब वो कर रहा है, मेरा बेटा भी वो कर रहा है, बहुत अच्छा है। Because इससे क्या होता है, आपकी रिलेशनशिप्स बहुत अच्छी बनती हैं, क्योंकि आप दूसरी कंट्री में जाते हो, पोलो खेलते हो, फिर उनको यहाँ इनवाइट करते हो, तो एक तरीके का ये बहुत ही अच्छा, मैं सोचती हूँ इंटरेक्शन बहुत अच्छा होता है।
चंद्रमहल के बाहर का हिस्सा हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पर भी मतलब इस महल जो होते थे वो अपनी खूबसूरती के लिए जाने जाते थे। इस हिस्से को क्या कहते हैं?
जी, ये भी चंद्रमहल है, चंद्रमहल का वरांडा है ये तो बिल्कुल, और ये पूरी तरह से खुलता है। अगर संगठन मुझे मौका देता है कि आप चुनाव लड़ें तो मैं शायद वो डेफिनेटली करूंगी।
दरअसल हमने ये देखा कि आप जिस परिवार से आती हैं वो परिवार कभी राजीव गांधी का बड़ा करीबी रहा, वो परिवार कांग्रेस का बड़ा करीबी रहा, वहां से भी चुनाव लड़ा गया। आपने बीजेपी का दामन थामा, क्या आपको 2014 के चुनाव में, 2019 के चुनाव में कोई बुनियादी बदलाव या किसी तरह का बदलाव नजर आता है?
दो हज़ार उन्नीस का मतलब अभी का? नहीं, बिल्कुल आ, मैं मेरी जो मैंने जैसे बताया आपको विचारधारा बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से जुड़ी हुई है। और मैं जैसा कि मैंने देखा इन पाँच सालों में इतना काम हुआ है, इतना डेवलपमेंट हुआ है। मेरी विधानसभा में भी कुछ भी नहीं था, रोड्स नहीं थे, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, हॉस्पिटल्स की हालत बहुत ख़राब थी, स्कूल्स की हालत ख़राब थी, लेकिन इन पाँच सालों में बहुत काम हुआ है। इतनी सारी योजनाएं भी
अगर ऐसा हुआ है, अगर ऐसा हुआ है, मैं मानू कि मिल लूं जो आप कह रही हैं, अगर ऐसा हुआ है तो ऐसा क्या हुआ कि जब चार महीने पहले के विधानसभा चुनाव हुए तो उसमें जो है बीजेपी का रथ यहां पर रुक गया?
नहीं, मुझे लगता है कि उस समय इतनी बुरी हालत नहीं हुई हमारी। हम लोग 73 सीट्स हमें मिली और कांग्रेस 100 भी नहीं पहुंच पाई। और
कहते हैं राजनीति में हार तो हार होती है।
और Rajasthan में हर पाँच साल में ये हो, हो रहा है, बहुत हर पाँच साल गवर्नमेंट बदलती है, स्टेट गवर्नमेंट बदलती
यही तो बुनियादी सवाल है कि पांच सालों में ऐसा क्या होता है कि जो भी सरकार है वो जनता को खुश नहीं कर पाती, जनता उसे हटा देती है।
है। ऐसे मुझे नहीं लगता कि जनता को खुश कर पाती है या नहीं खुश कर पाती है, पर एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर Rajasthan में बहुत ज़्यादा चलता है। वो क्यों चलता है मुझे नहीं पता, क्योंकि हम लोगों ने बहुत अच्छा काम किया था और जो हम लोगों ने हमारा जो परफॉर्मेंस था वो भी मुझे लगता है अच्छा ही था इन चुनाव में। इतना लोगों ने नहीं सोचा था कि 73 आएंगी, लेकिन कुछ हो सकता है कि टिकट्स भी आ, हो सकता है कुछ थोड़े बहुत कैंडिडेट्स अगर बदल देते तो शायद और भी अच्छा हम लोग कर सकते थे।
मुझे एक परिप्रेक्ष्य मुझे याद है, मैंने जब Rajasthan चुनाव कवर किया था, हमें हम ये नारा सुनते थे, वसुंधरा तेरी खैर नहीं, मोदी तुझसे बैर नहीं। आपने भी ये नारा सुना होगा, कई जगहों पर ये नारे लगाए जाते थे, एक नैरेटिव ये था। क्या 2019 जिस लोकसभा चुनाव की ओर हम आगे बढ़ रहे हैं, वो परिप्रेक्ष्य, वो नारा आज भी उसी तरह जिंदा है या आपको लगता है उसमें भी कुछ हद तक बदलाव आएगा, खासकर नई सरकार सूबे में बनने के बाद?
नहीं, इस तरह का कोई नारा नहीं था। मैं तो मानती हूँ कि अब ऑपोजिशन के पास कुछ बोलने को था नहीं।
ये लोगों के बीच हमने सुना था ये।
मैंने तो नहीं सुना, पर मैं आपको ये कहूंगी कि ऑपोजिशन के पास कुछ भी बोलने को नहीं था, कोई भी इस तरह का कुछ भी कांड नहीं हुआ था, कोई करप्शन नहीं हुआ था, कोई काम में कहीं कमी नहीं थी, बहुत डेवलपमेंट हुआ, हजारों करोड़ों के डेवलपमेंट्स हुए, इतना कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट ने किया, इतना कुछ स्टेट गवर्नमेंट ने किया, तो ऑपोजिशन के पास कुछ बोलने को था ही नहीं। तो उन्होंने सीएम को एक मुद्दा बना लिया और वो वो भी जनता ने उसको भी कुछ ज्यादा वो नहीं दिया, क्योंकि आपने देखा होगा कि हमारा प्रदर्शन काफी अच्छा था। एक्सपेक्टेड इतना नहीं था कि हम लोग क्रॉस करेंगे 70, हम मुझे तो लगता है कई लोग कह रहे हैं 50 में ही आप लोग सीमित हो जाएंगे, नहीं, हमने 73 क्रॉस किया और मुझे लगता है और भी अच्छा हम लोग कर सकते थे अगर कुछ कैंडिडेट्स इधर उधर हो जाते तो।
यानी आप मानते हैं कि जो विधानसभा चुनाव थे उसमें जो बड़ी तरफ से गलती हुई वो राज्य की ओर से जो राज्य की इकाई थी बीजेपी की, उसने ज्यादा गलतियां की?
नहीं, मैं नहीं सोचती कि किसी ने भी गलती की। ये बाद में हम लोग कई बातें बोलते हैं, स्पेकुलेशन करते हैं कि भाई क्यों ऐसा हुआ, क्यों ऐसा हुआ, लेकिन उस समय जो उन्होंने डिसीजन लिया होगा उन्होंने भी सोच समझ के लिया होगा। तो हम लोग किसी को ब्लेम नहीं कर सकते और मैं भी किसी को ब्लेम नहीं कर रही, लेकिन बाद में जब परिणाम आते हैं तब हम सोचते हैं कि नहीं, हम लोग ये नहीं, इसकी वजह ये करते तो शायद वो बेटर रहता।
2014 में एक मोदी वेव शब्द सुनाई पड़ता था, 2019 में क्या आपको राजस्थान में वही वेव दिखाई पड़ती है?
बिल्कुल, मुझे देश में वही वेव दिख रही है। मोदी जी ने जो किया इस बार, जो एयर स्ट्राइक्स की उन्होंने पाकिस्तान के अंदर जाके, इसका बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ा है कि लोगों में एक वो आ गए, इतना कॉन्फिडेंस आ गया है देश की जनता में कि आज से पहले किसी भी प्रधानमंत्री ने इस तरह का कदम नहीं उठाया था। 1971 में जो हुआ था उस समय मेरे फादर भी आर्मी में थे। छाछरो का जो वेस्टर्न फ्रंट है वहां पर उन्होंने अंदर गए, सिंध को काफी कुछ कैप्चर कर लिया था, लेकिन उस समय फिर ये कहा गया था कि नहीं आप लोग वापस आ जाएं और शिमला अग्रीमेंट हुआ था और सब कुछ खत्म हो चुका था। शायद अगर हम लोग उस समय भी हमारी मानसिकता होती, उस समय जो भी सरकार थी उस समय भी अगर चाहती तो काफी कुछ पाकिस्तान का हिस्सा हम लोग इंडिया में ले सकते।
यानी आप सहमत हैं जब ये प्रधानमंत्री कहते हैं कि दरअसल नेहरू या पिछली सरकारों की वजह से हम ये समस्या से जूझ रहे हैं, आप उससे सहमत हैं?
बिल्कुल।
राष्ट्रवाद जो आज आया है, ये जो राजे महाराजे हैं जिनकी तस्वीरें हम यहाँ पर देख रहे हैं, ये महाराज जयसिंह हैं, इनकी तस्वीर है। राष्ट्रवाद तो पुराने राजाओं में भी रहा, अपने सूबों को लेकर के उस समय जो रियासत थी उसी को राष्ट्र मानते थे, तो राष्ट्रधर्म राजधर्म तो उस समय भी उतना ही इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण होता था।
बिल्कुल बिल्कुल होता था और वो तो अपना खून बहाते थे अपनी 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 टेरिटरी को बचाने के लिए, अपने जनता को बचाने के लिए अपना खून बहाते थे, युद्ध होते थे और पूरे टाइम ही युद्ध होते रहते थे उस समय तो। तो बिल्कुल वो तो है, बहुत मुझे लगता है आवश्यक है। और अगर हम हमें कोई भी आंच पहुंचाएगा, हमारी धरती में आके इस तरह की चीजें करेगा, जो टेररिज्म हो रहा है वो चीजें तो बर्दाश्त के बाहर हैं। और हमारे प्रधानमंत्री ने ये दिखाया कि इतनी स्ट्रांग लीडरशिप दिखाई और एक बहुत ही स्ट्रांग फैसला लिया और पाकिस्तान के अंदर जाके उन्होंने जो किया, मैं सोचती हूँ देश का हर एक व्यक्ति इसकी महत्वता को समझ रहा है, इंपॉर्टेंस को समझ रहा है और इनको बहुत रिस्पेक्ट कर रहा है कि हमें ऐसी लीडरशिप की जरूरत है।
आज का जो माहौल है, मुझे आप ये बताएं, अगर आप जनता के बीच जाती हूँ, आपको वो क्या समझ में आता है? क्या ये मसला राजस्थान के लोग जब वोट डालने जाएंगे अपने लोकल उम्मीदवार को देख के उस अपने मसले को लेकर के जाएंगे या राष्ट्रवाद जैसे मसलों पर जाकर के वोट डालेंगे?
मुझे लगता है दोनों चीजें होंगी और आ, बिल्कुल जो यहाँ के स्थानीय जो बातें हैं, जो मुद्दे हैं वो भी इम्पोर्टेंट तो हैं ही बिल्कुल। जो लोकल उनके रिप्रेजेंटेटिव ने काम किया वो भी चीजें सामने आएंगी और काम सब जगह बहुत हुआ है, ऐसा नहीं कि नहीं हुआ है।
स्थानीय तौर पर आपको लगता है राजस्थान में कुछ चेहरों के खिलाफ नाराजगी भी हो सकती है लोगों के बीच?
मैंने ये चीज इतनी बहुत ज्यादा सामने नहीं आ रही है कि कुछ चेहरों के खिलाफ अगर, और अगर ऐसा कुछ है तो वो तो पार्टी डिसाइड करेगी, उनको अगर कुछ चेहरे बदलने हैं तो वो बदलेगी। लेकिन मैं सोचती हूँ कि राष्ट्रवाद का जो मुद्दा है वो बहुत ही ज्यादा महत्व है, बहुत इंपॉर्टेंट है और लोगों के दिमाग में बहुत ही ज़्यादा उसने जगह बना ली है और मैं सोचती हूँ सही तरीके से क्यों नहीं, अगर आपको लगता है कि इससे पहले किसने कुछ किया, कुछ नहीं हुआ, टेररिज्म नहीं होता।
लोग अपने चेहरे पर स्थानीय जो नेता होगा, सांसद का जो उम्मीदवार होगा, उसका चेहरा देखकर वोट डालेंगे, या आपको लगता है अगर बीजेपी को वोट देना है तो मोदी का चेहरा देखेंगे, कांग्रेस को वोट देना है तो राहुल गांधी का चेहरा देखेंगे?
मुझे लगता है मोदी जी का बहुत प्रभाव है और डेफिनेटली वो फैक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा इस चुनाव में। और फिर जो स्थानीय उम्मीदवार है उस पर उसका भी बहुत डेफिनेटली उसका तो डेफिनेट है।
लेकिन कांग्रेस की सरकार, कांग्रेस ने हिंदी भाषी राज्य छीन लिया विधानसभा चुनाव में बीजेपी के हाथ से, क्या उसके बाद आपको लगता है कांग्रेस की स्थिति भी राजस्थान में 2014 के मुकाबले कुछ बेहतर होगी?
मुझे नहीं लगता, इससे मुझे लगता है कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये देखिए आप मध्य प्रदेश में भी क्या छीना है, कुछ ही सीटों का अंतर था। राजस्थान में भी इसको छीना कहेंगे तो फिर तो वो कुछ भी नहीं है। और राजस्थान में तो ये एक इस तरह का इतिहास ही रहा है कि हर पाँच साल में सरकार बदलती है। उसमें भी इन्होंने कुछ खास, उनका कुछ बहुत अच्छा नहीं था, सौ भी नहीं पहुंच सके। हंड्रेड एंड सिक्सटी थ्री हम लोग थे और ये सौ तक भी नहीं पहुंच सके, तो इनका क्या प्रभाव था, कुछ भी नहीं था। और इस इलेक्शन में तो मुझे लगता है बिल्कुल भी नहीं होगा।
रियासतों का प्रभाव, चूंकि अब हम एक, एक रजवाड़े में हैं, किसी तरह के महल में हैं, क्या रियासतें और ये रजवाड़े जो हैं ये प्रभाव डाल पाएंगे चुनाव में, आपको लगता है?
देखिए, अगर ये राजनीति में है तो वो डेफिनेटली उतना उनका प्रभाव तो ऐसे देखो, अगर आप पार्टी किसी को पार्ट, अगर अपना उम्मीदवार बनाती है तो वो भी सोच समझ के उम्मीदवार बनाती है। अब वो चाहे रॉयल फैमिली से हो चाहे वो आम आदमी हो, और वो अगर उसका प्रभाव है तो वो तो डेफिनेटली प्रभाव रहेगा ही। लेकिन क्या होता है कि रॉयल फैमिलीज अगर पॉलिटिक्स में होती हैं और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी उनको अपना उम्मीदवार बनाती है तो वो भी सोच समझ के बनाती है। और मुझे लगता है वैसे भी जुड़ाव जनता से वैसे भी है, पुराना जुड़ाव है, सद, मतलब जनरेशन्स का जुड़ाव है, तो वो कहीं ना कहीं तो डेफिनेटली अफेक्ट करता ही है।
चूंकि आप एक बार विधायक का चुनाव लड़ रही हैं, तो क्या राजकुमारी दिया मुझे ये कह रही हैं कि वो लोकसभा चुनाव लड़ना चाहती हैं बशर्ते बीजेपी अगर उनकी उम्मीदवारी पक्की करे?
बिल्कुल, अगर मुझे मौका मिलेगा मेरी पार्टी से, भारतीय जनता पार्टी से, तो मैं लड़ूंगी। बिल्कुल,
आप चाहती हैं, इच्छा जरूर है आपके चुनाव लड़ने की।
क्यों नहीं होगी इच्छा,
ये मुस्कुराहट बहुत कुछ कहती है।
नहीं बिल्कुल, अगर वो मुझे अपना उम्मीदवार बनाती है तो डेफिनेटली मैं चुनाव लड़ूंगी और उसके अलावा कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी देती है तो वो भी मैं पूरी तरह से निभाने की कोशिश करूंगी।
बहुत बहुत शुक्रिया राजकुमारी दिया हमसे बात करने के लिए। राजस्थान का ये चुनावी सफर जारी रहेगा।